हाई डेवलपर्स, अब बात करते हैं जावा के अंदर Aggregation की। और बहुत सारे टीचर एंड स्टूडेंट इस टॉपिक को स्किप कर देते हैं जब भी वो जावा कोर्स कर रहे होते हैं। रीजन बीइंग थोड़ा डिटेलिंग डेप्थ वाला टॉपिक है और बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि जब तक हम लोग ये एक टॉपिक पढ़ेंगे ना, इतनी देर में तो लोग तीन चार टॉपिक कवर कर लेंगे और Aggregation ज़्यादा काम भी नहीं आता, इंटरव्यूज में भी नहीं पूछा जाता इसीलिए। बट ऐसा नहीं है, Aggregation के ऊपर इंटरव्यूज में भी बहुत क्वेश्चन बनते हैं और जब आप प्रोजेक्ट करने बैठोगे ना तो आपको इसके बहुत सारे यूज केसेस मिल जाएंगे और ये आपकी बहुत सारी कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को बहुत ही सिंप्लीफाई कर देता है जब आप रियल प्रोजेक्ट करते हो तो। ऑलराइट, सो डिटेल में देखेंगे इसको। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा Aggregation होता क्या है, इसका एग्जांपल एंड Interview Question भी डिस्कस करने वाले हैं। और जब हम लोग बात करेंगे Aggregation होता क्या है तो सबसे पहले मैं आपको इसकी डेफिनेशन बताऊंगा और बाद में डिटेल में समझाने के लिए, ताकि आपको अच्छे से चीजें समझ में आए, डायग्राम की हेल्प से इसको कवर करेंगे हम लोग। ऑलराइट, सो पहला क्वेश्चन हमारा कि Aggregation होता क्या है। जब हमारी क्लास के अंदर हम लोग कुछ वेरिएबल्स वगैरह बनाते हैं ना, तो उन वेरिएबल्स की जगह पे हम लोग किसी पूरी दूसरी क्लास को ही यूज कर लेते हैं, तो हम लोग उसको बोल देते हैं कि Aggregation हो गया। आ, मैं आपको अभी के लिए एग्जांपल लेके बताता हूँ और बाद में आपको इसको जो दूसरी वाली लाइन है ना इसको समझाऊंगा आपको, बट पहले एक बार के लिए एग्जांपल देख लो, इससे आपको बहुत ज्यादा क्लैरिटी आएगी। मान लो आपके पास एक क्लास है, आ, मैं यहाँ पे क्लास बनाता हूँ EMP एम्प्लॉय के लिए, राइट। और इसके अंदर बहुत सारी डिटेल्स हैं, जैसे कि एम्प्लॉय का नेम है और उसके बाद में एज है, राइट, इस तरीके से। और एम्प्लॉय का हाउस नंबर है, हाउस नंबर हो गया, सिटी, स्टेट और उसके बाद में कंट्री। अब देखो नेम अलग है, ठीक है, एज अलग है, बट ये चारों चीजें आ रही है ना, ये एड्रेस के अंदर कंटेन कर सकते हैं हम लोग। मान लो आप किसी का एक एम्प्लॉय का एड्रेस पूछ रहे हो तो आपको हाउस नंबर भी चाहिए, सिटी भी चाहिए, स्टेट भी चाहिए, कंट्री भी चाहिए, राइट। तो ये एम्प्लॉय क्लास के अंदर ये चारों चीजें हो गई। अब जब भी हमें एम्प्लॉय के एड्रेस को क्रिएट करना पड़ेगा तब हमें ये चारों चीजें चाहिए, जब भी हमें एक एड्रेस को अपडेट करना पड़ेगा तब भी चारों चीजें चाहिए, जब एड्रेस गेट करना पड़ेगा, डिस्प्ले करना पड़ेगा तब भी चारों चीजें चाहिए, जब डिलीट करना पड़ेगा, कुछ भी ऑपरेशन करना पड़ेगा एड्रेस के लिए, तो हमें चारों की चारों चीजें चाहिए और हर बार हमें ऐसे एक एक करके चार चीजें लिखनी पड़ेंगी। बट इसका बेटर सोल्यूशन क्या है ना कि इन चारों को आप एक अलग क्लास के अंदर स्टोर कर लो, एक अलग क्लास के अंदर स्टोर कर लो और उस क्लास को हम लोग यहाँ पे यूज कर लेंगे, ठीक है। कैसे, मैं भी आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं जो एक्स्ट्रा चीज है ना ये हम लोगों ने ये लगा दी, हटा देता हूँ, ये हमें जरूरत नहीं है। अब देखो, अब मैं क्या करता हूँ, एक और क्लास बना लेता हूँ जिसका मैंने नाम रखा एड्रेस, और इसके अंदर मैंने यही चारों चीजें डिफाइन कर दी, हाउस नंबर, उसके बाद में सिटी, स्टेट एंड कंट्री। और जहां भी मुझे ये चारों चीजें डिफाइन करनी है ना, उनकी जगह पे बस मैं एक सिंपल क्लास यूज कर लूंगा। कैसे, इस तरीके से, एड्रेस।
ठीक है। और जब भी आपको कोई भी एड्रेस वगैरह गेट करना होगा, डिलीट करना होगा, अपडेट करना होगा, बस आप एक क्लास को कॉल करोगे, आपका सारा का सारा काम ईजी हो जाएगा। अब आपको लग रहा होगा कि यार किस तरीके से इसको एज अ वेरिएबल यूज करेंगे, कैसे होगा, अभी आपको मैं एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा कोड करके, राइट। बट एक बार के लिए फिर से इस डेफिनेशन को समझ लेते हैं। When object A contain a reference of another object B, ठीक है, जब हमारा ऑब्जेक्ट ए, इसको मान लो आप ऑब्जेक्ट हमारा ए, ये वाला जो ऑब्जेक्ट ए है ये किसी बी क्लास के रेफरेंस को कंटेन कर लेता है, इसका हमने यहाँ पे रेफरेंस कंटेन कर लिया ना, रेफरेंस रख लिया, तो हम लोग बोलते हैं कि Aggregation हो गया है, राइट। सो हम लोग क्या बोलते हैं इसका, Aggregation हो गया। और आप इस तरीके से भी कह सकते हो, और we can say that object A has a has of, इसको ना हम लोग हैज ए, जो आपको ये दिख रहा है हैज ए, ये वाला has a, capital has a, इस तरीके से डिनोट करते हैं रिलेशन विद द बी। तो इसको हम लोग कुछ इस तरीके से डिनोट करते हैं, मैं आपको बता देता हूं। Class A H A S has, ये भी कैपिटल होता है, H A S has A B, यानी कि क्लास ए है ना उसके पास बी का रेफरेंस है, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं Aggregation, ठीक है। एक बार के लिए अब हम लोग पहले एक प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे और बाद में इसका सॉल्यूशन बनाएंगे, यही सेम एड्रेस वाली चीज लेंगे, ऑलराइट। सो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक न्यू फाइल बनाता हूँ। न्यू फाइल के अंदर मैं Aggregation एग्जाम्पल इसका नाम रख सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक मेन फंक्शन बना लेता हूँ। मैंने मेन फंक्शन बनाया, इसके अंदर हम लोग कुछ कुछ कॉल करेंगे, बट सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे क्लास बना लेता हूँ एम्प्लॉय नाम से, ऑलराइट। आप कुछ भी नाम बना सकते हो, मैं यहाँ पे एम्प्लॉय नाम से क्लास रख लेता हूँ, बहुत सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है, ऑलराइट। सो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, सबसे पहले लूंगा एम्प्लॉय का नेम, स्ट्रिंग नेम हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। नेम मैंने ब्लैंक छोड़ दिया, मैं नेम इसमें कंस्ट्रक्टर के थ्रू डायनेमिक दूंगा। कंस्ट्रक्टर वगैरह क्या होता है हम लोगों ने पढ़ लिया ना, आ, जो प्लेलिस्ट का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आपको पूरी का, वहाँ पे कंस्ट्रक्टर वगैरह सब कुछ दिए हुए हैं, मैंने एक एक चीज Step By Step पढ़ा रहा हूँ। अगर आप कहीं बीच में से उठ के देख रहे हो सीरीज और कुछ आपको चीज समझ में आ रही है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आप पूरी सीरीज डिटेल में देखो। सो, यहाँ पे एक नेम ले लिया। अब इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक हाउस नंबर ले लेते हैं। मैं आप लिखता हूँ हाउस नंबर, इस तरीके से ले सकता हूँ। और ये भी हमारा क्या रहेगा, स्ट्रिंग रहेगा ऑब्वियसली, ये भी हमारा स्ट्रिंग रहेगा। अब इसके अलावा हम लोगों ने एक सिटी ले ली, स्ट्रिंग सिटी, ठीक है, स्ट्रिंग कंट्री, ऑलराइट, कोई दिक्कत नहीं, हम लोगों ने चारों चीज इसके अंदर ले ली। अब मैं इसका एक कंस्ट्रक्टर बना देता हूँ। कंस्ट्रक्टर हमारा बेसिकली पब्लिक ही होता है, बट स्टिल मैं इसको लिख देता हूँ एक बार के लिए एम्प्लॉय, और ये मैं सारी की सारी चीजें एज अ पैरामीटर गेट करूंगा, ऑलराइट। सो अब मैं क्या करता हूँ, पैरामीटर गेट करने के लिए इस के अंदर कुछ कोड लिखूंगा, बट सबसे पहले इसको मैं कॉल करता हूँ यहाँ से। सो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, Employee E one equal to new employee right और इसके अंदर मैं यहाँ से तीन चीज़ें पास करता हूँ। चारों चीज़ें पास करता हूँ। सबसे पहले मैं नेम पास करूँगा लेट से पीटर उसके बाद में मैं यहाँ पे house number let say twenty ten दे देता हूँ मैं। हाँ, यहाँ पे लिख देता हूँ एच एन टेन उसके बाद में सिटी सिटी है ना राइट नोएडा स्टेट चाहो तो आप स्टेट भी ले सकते हो कंट्री यहाँ पे देता हूँ मैं I N India right small के अंदर दे देता हूँ। अब ये चारों के चारों पैरामीटर यहाँ पे एक्सेप्टेड हो जा रहे हैं। सबसे पहले स्ट्रिंग ठीक है, उसके बाद में स्ट्रिंग हाउस नंबर यहाँ पे नाम लिखना भूल गया मैं स्ट्रिंग नेम और यहाँ पे करता हूँ स्ट्रिंग हाउस नंबर और उसके बाद में हम लोग कर सकते हैं string city and last one is string country right आप इस तरीके से कर सकते हो बट एक इसका एक सिंपल भी है, अगर आप सारे स्ट्रिंग लेना चाहते हो ना तो सबको इनको हटा सकते हो आई गेस तो भी वो बाय डिफ़ॉल्ट स्ट्रिंग आ जानी चाहिए। आ, नहीं एक एक करके डिफाइन करना पड़ेगा कोई दिक्कत नहीं है ठीक है? इस तरीके से कर दिया। और अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे? This dot name equal to name यानी कि इस नेम के अंदर जो हमारी क्लास वाला नेम है ना क्योंकि दिस किसको रेफर करती है? क्लास को। तो ये पैरामीटर के अंदर से नेम आया वो चला गया ठीक है? अब उसके बाद में क्या हुआ? This dot house number equal to house number same इसी तरीके से दिस डॉट मैं यहाँ पे करता हूँ लेट से सिटी और यहाँ पे क्या लिखूँगा अब मैं? सिंपली सिटी ही आएगा obviously city and last one is this dot country equal to country और अब देखो, ये मैंने गेट कर लिए, अब अगर मुझे डिस्प्ले करने होंगे आ, तो मैं यहाँ पे एक फ़ंक्शन बनाता हूँ पब्लिक पब्लिक के बाद में डिस्प्ले डिटेल्स कर सकते हैं हम लोग इस तरीके से राइट और यहाँ पे लोग वॉइड बना सकते हैं इस फ़ंक्शन को वॉइड और यहाँ पे हम लोग शाउट कर सकते हैं एक एक चीज करके। दिस डॉट नेम एंड अगर आप चाहो तो प्लस वगैरह प्लस साइन लगा के भी कर सकते हो यहाँ पे इस तरीके से प्लस साइन लगा के बट मैं नेक्स्ट नेक्स्ट लाइन में कर लेता हूँ, वो बेटर रहेगा, ठीक है? एड्रेस पूरा एक लाइन में प्रिंट कर दूँगा मैं तो this dot house number plus this dot city plus this dot country right और अब जैसे मैंने यहाँ से पास कर दिए, अब मैं यहाँ पे ई वन डॉट डिस्प्ले डिटेल्स करूंगा तो सारी की सारी डिटेल्स हमारी वो प्रिंट हो जाएंगी। ये था हमारा एक नॉर्मल सिनेरियो, राइट, जिसके अंदर हम लोगों ने अभी तक इनहेरिटेंस, सॉरी इनहेरिटेंस बोल रहा हूँ, Aggregation यूज नहीं करा। बट यहाँ पे प्रॉब्लम समझ रहे हो आप, हमें हर बार हाउस नंबर, सिटी, स्टेट तो मैंने लिया नहीं, और भी चीजें हो सकती हैं यहाँ पे, ठीक है। सो ये चार चीजें ली और चारों चीजें हमें यहाँ पे डिस्प्ले भी करनी पड़ी, तो एक एक करके करनी पड़ी तीन चीजें। आ, अब मान लो कि उसके बाद आपको अपडेट करनी होती है, डिलीट करनी होती है, कुछ भी करना होता है, तो आपको हर बार चारों चीजें एक एक करके लेनी पड़ेंगी, जिसमें एक यूज केस बता रहा हूँ आपको, राइट। तो आपको यहाँ पे पूरा डिटेल एड्रेस मिल गया यहाँ पे, ठीक है। इसके अंदर बीच में स्पेस नहीं है, स्पेस आप बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, सो अब इस प्रॉब्लम को का सॉल्यूशन करने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, एक अलग से क्लास बना सकते हैं। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक और क्लास बनाता हूँ सिंपली, जिसका मैं अपने नाम रखता हूँ क्लास एड्रेस, ठीक है। ये एड्रेस क्लास क्या करेगी, सारी की सारी डिटेल्स को कैरी करेगी, राइट। सो इसके अंदर सबसे पहले इसने क्या करा, स्ट्रिंग नाम से यही तीनों चीजें कैरी कर ली जो हम लोगों ने यहाँ पे करी थी ना, इसको उठा के हम लोगों ने यहाँ पे रख दिया, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत नहीं है। आफ्टर दैट इसने क्या करा, जैसा हम लोगों ने ऊपर कंस्ट्रक्टर बनाया था ना, सेम इसी तरीके से हम लोगों ने कंस्ट्रक्टर यहाँ पे भी बना लिया, ठीक है। जो एम्प्लॉय का हम लोगों ने कंस्ट्रक्टर बनाया था ये वाला। आप बोलोगे आप सारी चीजें यहाँ भी कर रहे हो, बट ये चीजें हम लोग रीयूज कर पाएंगे, राइट, मानते हो ना। सो मैंने यहाँ पे क्या करा, ये भी रख लिया, बट मुझे यहाँ पे नेम की जरूरत नहीं है, बिकॉज नेम की जरूरत अलग से ही पड़ सकती है, कोई जरूरी नहीं है कि हर बार हमें इसके अंदर जरूरत पड़े। तो मैं यहाँ से हटा दूंगा ऐसे करके, ऑल राइट, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे दो तीन चीजें हैं, इनकी हमें जरूरत नहीं पड़ेगी एक्चुअली, बट एक बार के लिए मैं एड्रेस वाली क्लास को पूरा करता हूँ। एड्रेस वाली क्लास के अंदर हम लोगों ने स्ट्रिंग वगैरह सब कुछ ले लिया, और जब भी मैं यहाँ पे कॉल करूंगा ना, तो मुझे इस तरीके से कॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना ही मुझे इसकी जरूरत पड़ेगी, इसको मैं हटा देता हूँ, और ना ही मुझे इन तीनों चीजों को एक एक करके सेट करने की जरूरत पड़ेगी, इनको भी मैं हटा देता हूँ, ठीक है। यहाँ से तो हम लोग हटा ही चुके हैं। सो, अब हम लोग एम्प्लॉय के अंदर कॉल किस तरीके से करेंगे उसको, सबसे पहले जितना भी एड्रेस था ना, इस तरीके से हमें डालने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक एड्रेस बनाएंगे, एड्रेस, और एड्रेस के अंदर क्या लिखेंगे, ए वन कर देता हूँ, एक one equal to new address, और इसके अंदर एड्रेस वाली तीनों की तीनों सारी सारी चीजें इस तरीके से यहाँ पे पास कर देंगे। एक बार पास करने की जरूरत पड़ेगी हमें, हम लोगों ने यहाँ से चीजें पास कर दी, ऑलराइट। इसके अंदर जरूरत नहीं है हमें, यहाँ से हटा देता हूँ, और ना ही हमें जरूरत यहाँ पे पड़ेगी एम्प्लॉय वाली क्लास के अंदर। सो यहाँ पे हमें बस नेम नेम की जरूरत है, ऑलराइट, ठीक है, ये हो गया। अब हमारा ए वन के अंदर आ, हमारी जो पूरी क्लास है एड्रेस वाली वो बन चुकी है, हमारा यहाँ पे बिल्कुल सेट हो चुका है। बट अब पॉइंट ये बनता है कि जो हम लोगों ने यहाँ पे एम्प्लॉय है इसके अंदर एड्रेस सेट कैसे करना है। सो, इसके अंदर ना यहाँ पे लो एक एड्रेस टाइप की class A double D एड्रेस जो हम लोगों ने A W R E W S नाम से बनाई है, ये ये इसका एक वेरिएबल वाला टाइप बन जाएगा, ठीक है। जैसे आप लोग स्ट्रिंग इंटीजर वगैरह रखते हो ना, इस तरीके से आप क्लास का एक टाइप बन जाएगा। ये आपने रख लिया इस तरीके से। अब आपका जो यहाँ पे ए वन बना है ना, इसको यहाँ पे पास करो सेकंड पैरामीटर में, ऐसे करके, ठीक है। और यहाँ पे आप एड्रेस लो, जो भी आपका आप लोगों ने कंस्ट्रक्टर बनाया है, यहाँ पे लो एड्रेस, और ये तो उसका टाइप रहेगा जैसे हम लोगों ने स्ट्रिंग टाइप करा है, ये आ गया एड्रेस। तो अब हम लोग क्या सिंपली पास करेंगे, this dot address equal to address, right. और इसके अंदर अगर आपको जैसे अब एड्रेस प्रिंट करना पड़ेगा तो बहुत ही सिंपल है, बस दिस डॉट करने की आपको जरूरत ही नहीं पड़ेगी दिस डॉट, तो एक्चुअली आप सिंपली कर सकते हो यहाँ पे address dot city plus address dot country. अच्छा हाउस नंबर हम लोग पहले लगा लेते हैं, right, address dot house number, right. तो अब आपका जो आपको एड्रेस हर एक जगह पे ऐसे अलग अलग करके स्टोर करना पड़ रहा था ना, name, house number, city, state वगैरह, वो बस आप एक एड्रेस वेरिएबल में स्टोर कर पाओगे। और इसका टाइप क्या रहेगा, एड्रेस क्लास, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, Aggregation. ऑलराइट, अगर आप इसको रन करके देखोगे, प्रिंट करके देखोगे, कोई दिक्कत नहीं है, आपको स्टिल जो हम लोगों ने यहाँ पे एड्रेस प्रिंट करवाया वो एग्जैक्टली प्रिंट होगा जैसे हमारा पहले प्रिंट हो रहा था। And here we go. Alright, so that's all for this part. अगर आपको कुछ कंफ्यूजन है, कुछ डाउट है, तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, कमेंट सेक्शन में फीडबैक दो, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, इंकरेज मिलता है, हम लोग और वीडियोस बनाते हैं और जल्दी जल्दी बनाते हैं। Thank you guys, thank you so much.